हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे भाषा, लिपि और व्याकरण के बारे में। Now start. भाषा। अपने भावों व विचारों का आदान प्रदान करना भाषा कहलाता है। यानी जिस साधन के द्वारा हम अपने मन के विचार दूसरों के सामने प्रकट करते हैं, उनका आदान प्रदान करते हैं, वह भाषा कहलाता है। भाषा के रूप, भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक भाषा, लिखित भाषा। मौखिक भाषा जब हम बोलकर अपने भाव प्रकट करते हैं और सुनकर दूसरों के भाव जानते हैं, उसे मौखिक भाषा कहते हैं। जैसे क्लास में मैडम पढ़ा रही है, हम उसे सुनकर समझ रहे हैं, वो एक मौखिक भाषा है। लिखित भाषा जब हम अपने भावों या विचारों को लिखकर प्रकट करते हैं और दूसरों के भावों या विचारों को पढ़कर समझते हैं, उसे लिखित भाषा कहते हैं। जैसे पुस्तक में लिखा हुआ है, हम उसे पढ़ते हैं और समझते हैं, वो लिखित भाषा का उदाहरण है। नेक्स्ट है मातृभाषा। मातृभाषा वह होती है जब हम परिवार में माता पिता के साथ बचपन से जिस भाषा का प्रयोग करते हैं वह हमारी मातृभाषा है। ठीक है, जो हम घर में बोलचाल में शब्दों को यूज़ करती हैं उसे हम मातृभाषा कहते हैं। यह राष्ट्रभाषा, देश के अधिकांश भाग में बोली जाने वाली भाषा राष्ट्रभाषा होती है। हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है। राष्ट्रभाषा के बाद हम पढ़ेंगे राजभाषा। राजभाषा कौन सी होती है? देश में कार्यालयों में जिस भाषा में कामकाज होता है उसे राजभाषा कहते हैं। हिंदी हमारी राजभाषा है, हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा भी है, राजभाषा भी है। ये कुछ पॉइंट है, जैसे प्रतिवर्ष चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को। विश्व में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषाओं में हिंदी तृतीय स्थान पर है। ठीक है, पूरे वर्ल्ड में हिंदी Language है वो थर्ड नंबर पर है। भारतीय संविधान में हिंदी भाषा सहित बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है। नेक्स्ट हमारा लिपि। भाषा को लिखने के ढंग को लिपि कहती हैं। यानी सभी जो भाषा है उनके अपने अपने कुछ चिन्ह होते हैं, उन्हीं चिन्हों को लिपि कहा जाता है। तो हमारी हिंदी की जो लिपि है वो है देवनागरी। संस्कृत नेपाली की भी देवनागरी है। पंजाबी की गुरुमुखी, अंग्रेजी की लिपि है रोमन, उर्दू की लिपि है फारसी।
बोली, आम बोलचाल की भाषा जो किसी स्थान विशेष में बोली जाती है उसे बोली कहते हैं। हिंदी की कई बोलियां हैं, जैसे खड़ी बोली, अवधी, हरियाणवी, भोजपुरी। यानी किसी एक मोहल्ले की होगी या फिर किसी एक गांव की होगी, जो किसी स्थान विशेष में बोली जाती है उसे बोली कहते हैं। नेक्स्ट है व्याकरण। व्याकरण की सहायता से हमें भाषा के शुद्ध रूप की जानकारी मिलती है। व्याकरण वे नियम है जिनके द्वारा हमें ये पता लगता है कि ये लाइन ठीक लिखी गई है या बोली गई है, इसकी जानकारी हमें मिलती है, शुद्ध अशुद्ध रूप का पता लगता है। Thank you for watching my video. If you like my video, please subscribe my channel and share my video.